हेलो एवरीवन, जय Hind. I hope you all are doing well. हम करने जा रहे हैं mains previous year question analysis. So आज इस वीडियो में हम देखेंगे general studies paper three agriculture section के एक क्वेश्चन को और करेंगे उसका एनालिसिस। मैं उम्मीद करती हूँ गाइज आप लोगों ने इस क्वेश्चन के आंसर को अटेम्प्ट किया होगा और लिखने की कोशिश की होगी और आपने एक बेहतरीन आंसर बनाया होगा। तो जब हम इस क्वेश्चन को देखेंगे तो जो पॉइंट्स आप लोगों को लगते हैं आप लोगों ने अपने आंसर में नहीं लिखे हैं उसको प्लीज़ अपने पास ऐड ऑन करके रखिएगा, आपको वो बहुत हेल्प करेंगे इन फ्यूचर। एंड जो पॉइंट्स आपको लगते हैं कि आपके पास एक्स्ट्रा है उनको प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि बाकी स्टूडेंट्स भी उसका लाभ उठा सकें, उसका बेनिफिट ले सकें। तो शुरू करने से पहले मैं आपको अपने कोर्सेज़ के बारे में बता दूं। तो हमारा Current Affairs का बैच रन कर रहा है जिसमें PDFs plus live doubt sessions लिए जाते हैं और डाउट सेशंस के साथ साथ वहाँ पे डेली बेसिस पे रिवीजन भी कराई जाती है। जो भी वीडियोस आती हैं विद एक्सप्लेनेशन उनकी रिवीजन भी उस डाउट सेशन में करवाई जाती है। नेक्स्ट हमारा जीएस बैच है, बिल्कुल प्री प्लस मेंस बैच है, फुल फ्लेज्ड बैच जिसमें बिल्कुल ज़ीरो से तैयारी करवाई जा रही है और एनसीईआरटी सिक्स क्लास से लेके एडवांस बुक्स तक की कवरेज कराई जा रही है उस बैच में। तो हाईली रिकमेंडेड, जल्दी से जल्दी प्लीज़ उस बैच को ज्वाइन कीजिए, वो आपको बिल्कुल प्री प्रीलिम्स प्लस मेंस निकालने में बहुत हेल्प करेगा। फिर हमारा मेंस आंसर राइटिंग बैच है जिसमें हाईली एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी है जो बिल्कुल बेसिक से एनसीईआरटी के टॉपिक से ही उठा के आपको क्वेश्चंस लिखवाने की प्रैक्टिस कराएंगे ताकि आप स्टार्टिंग से क्वेश्चंस को समझना और लिखना शुरू करें और सम, समझें उसको कि आपकी एक अप्रोच बिल्डअप हो जाए और आप आगे जाके जो थोड़े से टिपिकल क्वेश्चंस हैं उनको भी अटेम्प्ट कर पाएँ। वैसे ज़्यादातर जो क्वेश्चन हैं एनसीईआरटी से ही उठाए जाते हैं, एनसीईआरटी के टॉपिक्स पे से ही उठाए जाते हैं, तो आप लोगों को बिल्कुल प्रीलिम्स तक मेंस रेडी करा दिया जाएगा। एंड हमारा एनसीईआरटी बैच रन करता है जो self study cum test series batch है जिसमें डेली बेसिस पे टारगेट्स प्रोवाइड किए जाते हैं और टेस्ट सीरीज़ दी जाती हैं आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए। सो उन कोर्सेज़ को ज्वाइन करने के लिए आप लोग नीचे दिए गए नंबर one seven sorry nine seven one three two eight two eight three eight पे व्हाट्सएप या Telegram करके आप वहाँ पे डिटेल्स ले सकते हैं और कोर्सेज़ को एनरोल कर सकते हैं। तो चलिए अपने सेशन को शुरू करते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है, how far is integrated farming system helpful in sustaining agricultural production? एक एकीकृत कृषि प्रणाली कृषि उत्पादन को बनाए रखने में कहाँ तक सहायक है? यह question G S three agriculture section में आता है और ये क्वेश्चन UPSC ने 2019 में पूछा था।
अब इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है कि जो integrated farming system है, मतलब एकीकृत कृषि प्रणाली है, वो कितनी दूरी तक, कहाँ तक वो agricultural production मतलब कृषि उत्पादन को बनाए रखने के लिए सक्षम है, बनाए रखने में कितनी मददगारी है, कितनी सक्षम है। तो बेसिकली हमें यहाँ पे हमारा पॉइंट ऑफ फोकस क्या है, integrated farming system. तो हम अपनी इंट्रोडक्शन में क्या डालते हैं, पॉइंट ऑफ फोकस। तो इंट्रोडक्शन में हम किसके बारे में बताएंगे, integrated farming system के बारे में बताएंगे कि integrated farming system क्या है और ये बेनिफिशियल क्यों है या किस तरीके से बेनिफिशियल है। थोड़ा सा हम क्रक्स देंगे इंट्रोडक्शन में। उसके बाद बॉडी पार्ट में हम क्या बताते हैं जो एक्चुअल में क्वेश्चन में पूछा गया है। तो हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि integrated farming system कैसे हेल्प करता है, कितना ज़्यादा हेल्पफुल है कृषि उत्पादन को बनाए रखने में, सस्टेनेबल agriculture production में कितना हेल्पफुल है। तो इसको हम किस में बताएंगे, अपने मेन पार्ट में, और लास्ट में हम कंक्लूडिंग लाइंस देते हुए अपने क्वेश्चन को, अपने आंसर को एंड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Integrated farming system क्या है? Integrated farming system, जैसे इंटीग्रेटेड से ही आप देखिए, आप पता है बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो हम वर्ड से ही समझ सकते हैं या टॉपिक के नाम से ही हम समझ सकते हैं उसका मीनिंग। तो क्या होता है कि वो लॉन्ग टर्म हमारे माइंड में रहता है। तो क्या है इंटीग्रेटेड का क्या मतलब है, एकीकृत, मतलब एक साथ जब सब चीज़ों को इकट्ठा कर लिया, इकट्ठा करके मतलब कंबाइंड फॉर्म में हम जब कर रहे हैं क्या, farming. किसकी बात हो रही है, farming system की, कि जब हम एकीकृत करके कृषि कर रहे हैं, कि सब कुछ मिला के या कुछ चीज़ें मिला के जब हम farming कर रहे हैं तो उसका क्या बेनिफिट है, ये पूछा गया है हमसे, या कि वो किस तरीके से हेल्प कर रहा है। तो इंटीग्रेटेड मतलब एकीकृत कृषि प्रणाली क्या है, एक कंबाइंड अप्रोच है, वही जो हमने बोला कि मिल के काम करता है, मतलब सब कुछ जोड़ के करता है, कंबाइंड अप्रोच है जो जिसका एम क्या है, जो किस चीज़ पे अपना लक्ष्य साधता है, उसका लक्ष्य क्या है, एफिशिएंट सस्टेनेबल रिसोर्स मैनेजमेंट, मतलब एक कुशल टिकाऊ संसाधन प्रबंधन करना, जिससे कि जो क्रॉप्स है, क्रॉपिंग सिस्टम है, उसकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, उसकी उपज भी ज़्यादा होगी और उससे जो किसान हैं वहाँ के उनकी भी आय बढ़ेगी, उनकी इनकम बढ़ेगी। अब अगर हम एक इजी तरीके से समझना चाह सम, समझने की कोशिश करें integrated farming system को, तो इजी लैंग्वेज में बोला जाए तो एक वो सिस्टम जहाँ पे क्रॉप्स भी उगाई जाती है, कृषि भी की जाती है, ठीक है, वहाँ पे लाइव स्टॉक जैसे जो हम कहते हैं जानवरों को भी रखा जाता है, उनका मतलब पशुपालन जिसे बोल देते हैं हम, तो पशुपालन भी किया जाता है वहाँ पे, ठीक है। उसके साथ वर्मी कंपोस्ट कंपोस्टिंग कर रहे हैं या ऑर्गेनिक farming कर रहे हैं, जैविक खेती कर रहे हैं, या फिर एक्वाकल्चर वहाँ पे अगर आ, ये जो फिश होती है, मछली की कृषि कर रहे हैं। तो जब हम ये सब इकट्ठे या इनमें से दो चीज़ें या दो से दो या दो से ज़्यादा चीज़ें काम हम एक ही साथ करते हैं, एक ही जगह पे करते हैं, तो उसको हम integrated farming system कहते हैं। अब ये एक ही साथ या एक ही जगह पे करने से बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। एक तो क्या होता है, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ हो रही है, जैसे हमने बात की, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ होगी तो क्या होगा, फार्मर की, उस किसान की आय भी बढ़ेगी, उसकी इनकम भी बढ़ेगी, ठीक है। तो वही बताया हुआ है कि ये जो integrated farming system अप्रोच है, इसके बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। वो क्या होते हैं, बहुत सारे उद्देश्य होते हैं इसके, जैसे सस्टेनेबिलिटी, स्थिरता बनाए रखना, फूड सिक्योरिटी, खाद्य सुरक्षा, ठीक है, पॉवर्टी रिडक्शन कि गरीबी को कम करना, फार्मर की सिक्योरिटी, वही कि फार्मर की इनकम बढ़ेगी, उसकी सिक्योरिटी भी इंक्रीज़ हो जाती है। तो बहुत सारी चीज़ों को मिला के जब हम करते हैं, livestock, vermi composting, organic farming, ये सब चीज़ें मिला के बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं, बहुत सारे उद्देश्य हैं जिनको हम फुलफिल कर सकते हैं। तो अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडियन फार्म सेक्टर को क्या है सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इंडिया के अगर कृषि विभाग की देखें, कृषि सेक्टर की, फार्म सेक्टर की बात करें तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम किस में आती है, चैलेंज क्या है? मेन दो चैलेंज है, एक तो प्रोडक्टिविटी का, उत्पादकता, और एक सस्टेनेबिलिटी का, स्थिरता। और उसी के साथ साथ क्या है, फार्मर की इनकम। जैसे कि अभी हमने एक टारगेट भी सेट किया हुआ है कि 2022 तक फार्मर्स की इनकम डबल करनी है। क्यों? बहुत आप लोगों ने फार्मर्स के सुसाइड की न्यूज़ भी देखी होगी, बहुत बार सुसाइड के केसेस देखे होंगे। वो क्यों करते हैं? क्योंकि वो डेट ट्रैप मतलब डेप्ट में चले जाते हैं। वो इतना ज़्यादा लोन में और उधारी में वो इतना ज़्यादा फंस जाते हैं, इतना दब जाते हैं जिसको वो रीपे नहीं कर पाते, तो वो अल्टीमेटली उनको कोई सोल्यूशन नहीं दिखता, वो सुसाइड कर लेते हैं। तो क्या है कि फार्मर्स की इनकम को बढ़ाना है, क्योंकि उनको इनकम नहीं मिल पा रही, उनमें गरीबी बढ़ती जा रही है। तो इस उस कॉन्टेक्स्ट में और इंडिया के स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट में अगर हम बात करें तो जो भी दिक्कतों की हमने बात की, प्रोडक्टिविटी, उत्पादकता, सस्टेनेबिलिटी मतलब स्थिरता, और फार्मर्स की इनकम, किसान की आय की, तो ये सब चीज़ों के लिए IFS Indian integrated farming system क्या है, एक बहुत अच्छा ऑप्शन उभर के आया है। क्यों?
तो ये हमने किसकी बात की इंट्रोडक्शन में, इंटर, integrated farming system. हमने इसको बेसिकली थोड़ा सा बिल्कुल शॉर्ट में एक्सप्लेन कर दिया इंट्रोडक्शन में। अब हम बात करेंगे जो हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि किस तरीके से ये आ, अच्छा agricultural production में, कृषि उत्पादन में मदद करता है या उसकी स्थिरता बनाए रखने में मदद कर सकता है। तो हम बात करें सबसे पहले प्रोडक्टिविटी। अभी वही हमने बात की थी कि उत्पादकता को बढ़ाता है, कि जो integrated farming system है वो क्या करता है, वो एक ऐसी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है कि जो पर यूनिट एरिया का जो यील्ड है, यील्ड की जब हम बात करते हैं पर यूनिट एरिया की, तो उस वो पर यूनिट एरिया की यील्ड बढ़ा देता है वो। अब जब यील्ड बढ़ जाएगी, इकोनॉमिक यील्ड बढ़ जाएगी, तो वो बढ़ने से क्या होगा, ऑटोमेटिकली फार्मर की इनकम इंक्रीज़ हो जाएगी। तो और बहुत सारे सेक्टर्स जैसे कि स्पेशली सॉरी सेक्टर्स नहीं, फार्मर्स, स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स हैं, जो छोटे और मध्य वर्ग के फार्मर्स हैं, उनको भी ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी और उनको ग्रो कराने में हेल्प करेगी। तो इस तरीके से जो IFS है वो प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ करता है कहीं ना कहीं, और प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ करने के साथ अब हम यहाँ पे वही इकोनॉमी के कॉन्सेप्ट को डाल सकते हैं कि प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ होगी तो फार्मर की इनकम इंक्रीज़ होगी, फार्मर की इनकम इंक्रीज़ होगी तो उनकी कंडीशन, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा होगा, वो इकोनॉमी को भी अच्छा करेगा, इकोनॉमी पे उसका इफ़ेक्ट पड़ेगा कि जीडीपी रेशो क्या होगी, जीडीपी रेट अच्छा होगा, जीडीपी रेट अच्छा होगा, जीडीपी ग्रोथ होगी तो हमारी इकोनॉमी डेवलपमेंट होगी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, इकोनॉमी ग्रो करनी शुरू करेगी। तो इस तरीके से हम वही सर्कुलर फ्लो बता सकते हैं। तो IFS क्या है, प्रोडक्टिविटी में बहुत हेल्प करता है। उसके बाद प्रॉफिटेबिलिटी, वही बात आ गई कि जो जैसे क्या होता है कि जब हम काम की बात करते हैं integrated farming system में, तो वो काम इस तरीके से होता है कि जो फर्टिलाइज़र्स हैं या फिर जो न्यूट्रिएंट्स या जो जैसे पेस्टिसाइड्स वगैरह यूज़ करते हैं तो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे कि अगर हमने बात की कि हम क्रॉप भी farming भी कर रहे हैं, हम क्रॉप्स भी उगा रहे हैं, ठीक है, और उसी के साथ साथ हमने अगर लाइव स्टॉक भी रखी हुई है, मतलब एनिमल्स की, जानवरों की रियरिंग भी कर रहे हैं, जानवरों की देखभाल भी कर रहे हैं वहाँ पे। मान के चलिए कि हमने वहाँ पे अगर काउ रखी हुई है, गाय रखी हुई है और वो किसान गायों की भी रक्षा गायों को भी पाल रहा है, वहाँ पे गायों के दूध से अपनी इनकम बढ़ा रहा है। तो वो जो काउ डंग होता है, गाय का गोबर होता है, क्या वो एक फर्टिलाइज़र की तरह वर्क नहीं करेगा उस फार्मर के लिए? बिल्कुल करेगा। और वो फर्टिलाइज़र में क्योंकि केमिकल्स भी नहीं है तो वो जो वहाँ की सॉइल है फार्मर की और जो वहाँ की ज़मीन है उसको भी नुकसान नहीं पहुँचाएगा और फार्मर का जो पैसा है फर्टिलाइज़र में, केमिकल फर्टिलाइज़र्स में भी यूज़ नहीं होगा। तो ऑर्गेनिक farming भी प्रमोट होगी, ऑर्गेनिकली उसको फर्टिलाइज़र मिल गया, उसकी सॉइल को न्यूट्रिएंट्स मिल गए, तो उसको न्यूट्रिएंट्स रिसाइकल करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। तो क्या हुआ कि उसकी इनकम भी बढ़ी, कि उसको क्रॉप्स से भी इनकम हो रही थी फार्मर को, और उसको जो काऊ का मिल्क वो आ, निकाल रहा था काऊ के मिल्क से भी उसको भी सेल करके उसको इनकम हो रही थी। और उसी के साथ साथ उसके उसने काऊ डंग को भी यूज़ किया फर्टिलाइज़र के तरीके से, न्यूट्रिएंट्स रिसाइकल में इनकी न्यूट्रिएंट्स भी प्रोवाइड हुए उसकी सॉइल को, तो वहाँ पे भी उसकी सॉइल भी ख़राब नहीं हुई और उसके केमिकल फर्टिलाइज़र्स ख़रीदने के लिए पैसा भी नहीं लगा। तो इस तरीके से क्या हुआ, उसकी प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज़ हो जाएगी। समझ में आया इतना? ठीक है। उसके बाद हम बात करें तो सस्टेनेबिलिटी की, ठीक है, मतलब स्थिरता की जब हम बात करते हैं तो integrated farming system क्या है, इसको बोलते हैं sub system of one bio product works as an input for the other sub system making it environmentally sustainable. वही वाली बात कर रहे हैं यहाँ पे, उसी के बारे में बता रहा है कि सस्टेनेबल कैसे करते हैं कि जब हम एक के बाय प्रोडक्ट को दूसरे के लिए यूज़ करते हैं, जैसे अभी हमने अपने एग्जाम्पल में काउ डंग को फर्टिलाइज़र के तौर पे यूज़ किया था, तो उसको हमने क्या कहा, वो क्या है, सस्टेनेबल, कि वो एनवायरनमेंट के लिए भी तो सस्टेनेबल है। अब अगर कोई फार्मर सॉइल के लिए केमिकल फर्टिलाइज़र्स यूज़ करता है तो वो केमिकल फर्टिलाइज़र्स एनवायरनमेंट को भी तो नुकसान पहुंचा रहे हैं, या वो जो केमिकल फर्टिलाइज़र्स जब वॉश होके और रिवर्स में या स्ट्रीम्स में जाते हैं तो वो उनको भी पॉल्यूट करते हैं। तो वो क्या कर रहा है बेसिकली, वो हमारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रहा है, हमारे एनवायरनमेंट को, हमारे वातावरण को प्रदूषित कर रहा है, नुकसान पहुंचा रहा है। लेकिन अगर काउ डंग को यूज़ किया जा रहा है वहाँ पे फर्टिलाइज़र्स की जगह पे, तो वो नुकसान नहीं पहुँचा पाएगा। दूसरी चीज़, अब वही जो गाय हैं, जो जैसे अभी हम देखते हैं जो भूस ये प्रणाली होती है, क्या बोलते हैं, जब वो जलाते हैं पराली, ठीक है, जब पराली जब उसको जलाते हैं, stubble burning, sorry I forgot the name, stubble burning होती है। तो जब स्टबल बर्निंग के केसेस इतने आते हैं, उससे पॉल्यूशन इतना ज़्यादा होता है, तो वो स्टबल बर्निंग क्यों होती है कि वो जो कटाई के बाद जो पराली रह जाती है उसको फार्मर क्या करते हैं, जला देते हैं। लेकिन अगर उनके पास मान लो उन्होंने एनिमल रखे हुए हैं, अब जैसे हमने काऊ की ही बात करी थी, अगर काऊ रखी हुई है तो क्या वो काऊ उसको चारे के तौर पे नहीं खा लेगी?
तो वो स्टबल बर्निंग करने की, उसको जलाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी किसान को। तो जब वो उसको जलाएगी नहीं तो बेसिकली क्या उससे जितना भी इतना ज़्यादा पोल्यूशन होता है, इतनी लोगों को डिजीज़ हो रही है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स बढ़ती जा रही हैं, वो होगा ही नहीं। हमारा एनवायरनमेंट भी सुरक्षित रहेगा, वातावरण भी सुरक्षित रहेगा उससे, और लोगों की हेल्थ भी अफेक्ट नहीं होगी। तो क्या है ये सस्टेनेबिलिटी कि एक दूसरे की जगह पे जब हम यूज़ कर लेते हैं तो एनवायरनमेंट भी सस्टेनेबल बना देता है फिर वो। उसके बाद कि अब जब हम इस तरीके से वर्क करते हैं तो जो वीड्स होती हैं, क्योंकि वहाँ पे जो अब जैसे हमने हमने काऊ की बात करी कि वो जो भी इस तरीके से चारा, चारे के तौर पे होता है वो अपने जानवरों को खिला देते हैं। काऊ रखी हुई है, गोट है, तो वो क्या करते हैं, इसको खिला देते हैं उनको। तो जो वहाँ पे वीड्स हैं वहाँ पे वीड कंट्रोल भी हो सकता है, तो वहाँ पे पेस्ट मैनेजमेंट करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि वहाँ पे पेस्टिसाइड्स यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, या वीड के किलर्स जो हम केमिकल के तौर पे यूज़ करते हैं वो यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो क्या होगा, पेस्टिसाइड से भी क्या होता है कि हमारा पल हमारा एनवायरनमेंट पल्यूट होता है, वो कहीं ना कहीं हमारे सॉइल को भी हार्म करता है और एनवायरनमेंट को भी करता है, इवन रिवर्स को भी करता है, तो वो सब चीज़ें भी बच जाएंगी। अगली हम बात करें रिसाइकलिंग की, कि इफ़ेक्टिव रिसाइकलिंग मतलब पुन पुनर्चक्रण पुनर्चक्रण जब हम करते हैं, रिसाइकल करते हैं वापस से अपने प्रोडक्ट्स को या फिर वेस्ट मटेरियल को रिसाइकल करते हैं, तो उससे क्या होता है कि सस्टेनेबिलिटी और ज़्यादा स्थिरता हमारे farming system की और भी ज़्यादा बढ़ती चली जाती है। किसमें, खास करके जो गरीब ग्रामीण क्षेत्र हैं, रूरल एरियाज़ हैं, वहाँ पे जो रिसोर्सेज की पुअर कंडीशन है या कुछ है तो वो उसको वापस से यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ों में यूटिलाइज़ कर सकते हैं, जिससे कि उनको क्या होता है कि सस्टेनेबिलिटी इंक्रीज़ होती है farming system की और फार्मर्स को भी उसकी हेल्प मिलती है। अगली हम बात करें इनकम राउंड द ईयर कि जैसे हमने बोला कि जैसे क्रॉप्स है तो क्रॉप्स पे जो आ, काम होता है वो भी सीजनल होता है, या क्रॉप से जो फार्मर को इनकम आती है वो भी सीजनल होती है। एक कोई पर्सन अपनी फैमिली को सस्टेन करने के लिए कम्प्लीटली farming पे डिपेंड नहीं रह सकता है, क्योंकि वो उसको ऑल ओवर द ईयर मतलब ऑल ईयर राउंड पूरे साल भर कमाई नहीं दे सकता, कमाई नहीं देती farming ही सिर्फ, उसको उसके साथ कुछ काम करने पड़ते हैं। जैसे आज माइग्रेशन की क्यों बात करते हैं, क्योंकि लोगों को सीजनल माइ सीजनली उनको काम करना पड़ता है, पूरा टाइम पूरा सीज़न या पूरे ईयर उनके पास काम नहीं रह सकता। तो जब integrated farming system की हम बात करते हैं तो जैसे अगर उसने एनिमल्स रखी हुई है तो वह एनिमल्स काउ थी जैसे, तो काउ का मिल्क ले रहा है तो काउ तो मिल्क पूरे साल ही देगी ना, ऐसा तो नहीं है कि वो आ, साल के सिर्फ कुछ पर्टिकुलर महीने ही मिल्किंग कर सकते हैं काउ की, नहीं।
काउ का काउ मिल्किंग हम फुल ईयर में कर सकते हैं। काउ तो हम हर टाइम दूध दे ही सकती है, मतलब डेली, जैसे ईयरली अगर हम बात करें तो आ, हर महीने हर सीज़न में वो मिल्क देती है हमें। तो वो क्या करता है, हमें कहीं ना कहीं मदद करता है, ठीक है। तो जो फार्मर की इनकम है उसमें स्थिरता आ जाती है, उसकी इनकम बढ़ जाती है, तो फार्मर का फ्लो ऑफ इनकम क्या है, एक थोड़ी सी स्टेबिलिटी आ जाती है उसमें। उसके बाद हम बात करें best utilization of small land holdings कि अब जब हम इंडियन फार्मर्स की बात करते हैं, इंडिया में जो होल्डिंग्स हैं वो बहुत छोटी छोटी होती हैं। तो जब होल्डिंग्स छोटी हैं, मतलब कि जो एरिया होता है फार्मर्स के पास वो बहुत कम कम होता है, छोटा छोटा होता है, थोड़े थोड़े फ्रैगमेंटेड लैंड्स हैं बहुत ज़्यादा। तो क्या है, फ्रैगमेंटेड होने की वजह से भी कई बार फार्मर्स को दिक्कत आती है कि वो इतनी ज़्यादा उनकी उपज भी नहीं हो पाती जिससे कि वो अपना सस्टेन कर सकें। तो क्या है कि जैसे नॉर्थ ईस्टर्न एरिया की अगर हम बात करते हैं तो नॉर्थ ईस्टर्न एरिया में लोग ज़्यादातर सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर को प्रैक्टिस करते हैं। सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर किस लिए? क्योंकि उनकी लैंड होल्डिंग्स इतनी छोटी है कि वो बस अपने लिए ही उगा पाएँ, वही बहुत होता है कि उन उन्हीं का काम चलता है, वही उन क्रॉप्स को खा पाते हैं, उन अनाज को खा पाते हैं, कंज्यूम कर पाते हैं, वो उसको सेल करने के लिए उनके पास इतना पर्याप्त नहीं होता। तो लेकिन अगर साथ में कुछ और काम भी करेंगे तो क्या होगा, उसी लैंड पे अब वो farming भी कर रहे हैं और वहाँ पे कुछ और भी जैसे एनिमल्स को रख रहे हैं या फिर फिशिंग के लिए कुछ कर रहे हैं, तो वो उनके लिए हेल्पफुल हो जाता है उनकी इनकम इंक्रीज़ करने के लिए भी, उनके सस्टेनेंस के लिए। जैसे क्या है कि नॉर्थ ईस्टर्न का एग्जाम्पल दिया हुआ है कि वहाँ पे एग्रीकल्चर तो क्या है, स्मॉल लैंड होल्डिंग होने की वजह से सबसिस्टेंस एग्रीकल्चर है कि उन्हीं के लिए ही होती है, किसान अपने अपने सबसिस्टेंस के लिए ही कर पाता है, इतना अनाज उगा पाता है। लेकिन उसके साथ साथ एक रिच ट्रेडिशनल बेस है उनका, मतलब कि जो वो वाटर हार्वेस्टिंग प्रैक्टिसेस करते हैं, सॉइल मैनेजमेंट की उनकी प्रैक्टिसेस हैं, जो कि ये प्रैक्टिसेस भी ऐसी हैं जो अगर हम integrated farming system में लेके आएंगे तो और बेस्ट रिजल्ट्स मिल पाते हैं कि अगर इन्हीं प्रैक्टिसेस के साथ integrated farming system को क्लब कर दिया जाए तो स्मॉल लैंड होल्डिंग के साथ भी बहुत बेटर यूटिलाइजेशन हम कर सकते हैं और हम इनकम, प्रोडक्टिविटी, प्रॉफिटेबिलिटी, सस्टेनेबिलिटी सब कुछ इंक्रीज कर सकते हैं। Next is meeting fodder crisis, कि फॉडर क्राइसिस कैसे, वही है ये जो अभी हमने बात की थी कि जैसे जो एनिमल्स वगैरह होते हैं या लाइव स्टॉक होती हैं उनके लिए फॉडर कई बार नहीं मिल पाता तो या फिर उनके लिए ख़रीदना पड़ता है, और जबकि कई जगह पे स्टबल बर्निंग कर रहे हैं।
पराली को जलाया जा रहा है, तो क्या है कि ये वो एक क्रॉप का, उसको पराली को क्या बोलते हैं, क्रॉप का वेस्ट प्रोडक्ट ही बोलते हैं, लेकिन वो लाइव स्टॉक के खाने का उनका एक फीड की तरह काम करता है, उनके फूड की तरह, फॉडर की तरह काम करता है। तो वहाँ पे क्या है, वो कॉम्पनसेट हो जाता है उस वेस्ट मटेरियल को, क्रॉप के उस बाय प्रोडक्ट को हम लाइव स्टॉक के लिए यूज़ कर सकते हैं। और जैसे प्रोडक्ट्स आ जाते हैं, ग्रेन है, मेज़ है जो उगाए जाते हैं, तो उनको भी मोनोगैस्ट्रिक जो एनिमल्स हैं जैसे पिग्स हैं, पोल्ट्री हैं, तो उनको फीड करने के लिए वो भी यूज़ किए जा सकते हैं। तो इस तरीके से जो फॉडर क्राइसिस होता है उससे भी निपटा जा सकता है। Next is employment generation. Employment generation मतलब रोज़गार सृजन। रोज़गार सृजन कैसे हो सकता है कि जब क्रॉप्स भी उग-, उगाई जा रही हैं एक ही जगह पे, लाइव स्टॉक भी रखी जा रही है, मतलब गायें भी रखी जा रही है, गायों का काम भी हो रहा है, तो जब ये सारी चीज़ें, तो क्या वहाँ पे एक या दो बंदे ही कर सकते हैं, वन या टू पर्सन्स कर सकते हैं? नहीं, वहाँ पे ज़्यादा लोगों की ज़रूरत पड़ेगी। ज़्यादा लोगों की ज़रूरत पड़ेगी तो लेबर सेंट्रिक जॉब्स क्या होंगी, इंक्रीज़ होगी। जैसे आज के टाइम पे, अ, जो जॉब्स है कैपिटल इंटेंसिव ज़्यादा बढ़ती जा रही है और लेबर इंटेंसिव कम होती जा रही है, तो लेबर इंटेंसिव जॉब्स क्या है, बढ़ेंगी। लेबर इंटेंसिव जॉब्स बढ़ेंगी तो जो आज के यूथ हैं उनको एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, एम्प्लॉयमेंट मिलेगी तो हमारी इकोनॉमी ग्रो करेगी। ठीक है, तो इसीलिए जो एक्चुअल में फैमिली लेबर भी होती है वो भी पूरी एम्प्लॉय हो सकती है, उनको माइग्रेट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और कहीं ना कहीं वो जीडीपी पे भी इफेक्ट पर, इफ़ेक्ट होगा और लोगों की स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी, क्वालिटी ऑफ लाइफ भी इम्प्रूव होगी। ठीक है, तो, अ, ये सब, ये क्या थे, ये रीजंस थे किस तरीके से integrated farming system अच्छा है और वो agricultural production में किस तरीके से हेल्प करता है और उसको उसमें एक स्थिरता बनाए रखने में मदद करता है। तो अब हम लास्ट में कंक्लूड करते हुए ये बात करेंगे कि जो integrated farming system है, जैसे अभी हमने देखे, वो बहुत सारे बेनिफिट्स प्रोवाइड करता है, वो सस्टेनेबल है और वो क्लाइमेट के साथ, मतलब क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर की हम क्लाइमेट को भी तो ध्यान में रख रहे हैं, हम अपने वातावरण को, एनवायरनमेंट को भी ध्यान में रख पा रहे हैं, एनवायरनमेंट को भी प्रोटेक्ट कर पा रहे हैं। तो इंडिया को एक, अ, वेल डिज़ाइंड जो फ्रेमवर्क है या सिस्टम है integrated farming system, ये एक ऐसा सिस्टम है जो इंडिया का जो विजन है, जिसकी अभी हमने बात की थी कि डबलिंग फार्मर्स इनकम, फार्मर की इनकम को डबल करना है 2022 तक, उसको, अ, एक्चुअल में फुलफिल करने में, रियलाइज़ करने में हेल्प करेगा। ठीक है, integrated farming system ही इस विजन को रियलाइज़ करने में बहुत कारगर और बहुत हेल्पफुल साबित हो जाएगा और एक सस्टेनेबल एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस में मदद करेगा। सो आई होप गाइज आप लोगों को ये एनालिसिस पसंद आया होगा और ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आया होगा किस तरीके से हम अटेम्प्ट कर सकते हैं। सो, अपने जो आप लोगों के एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं उनको प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। और एंड करते हुए मैं आप लोगों को कोर्सेज़ के बारे में बता दूं तो हमारा Current Affairs बैच रन कर रहा है जिसमें PDFs plus live doubt sessions होते हैं रेगुलर बेसिस पे और रिविजन्स भी होती हैं। Mains pre plus mains GS का प्री प्लस मेंस बैच है जिसमें बिल्कुल बेसिक से तैयारी कराई जा रही है, बिल्कुल ज़ीरो से, और highly recommended, please please join it, बहुत हेल्पफुल है वो बैच। और मेंस आंसर राइटिंग बैच जिसमें बिल्कुल आपको मेंस रेडी करा दिया जाएगा, एनसीईआरटी के टॉपिक से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई जा रही है वहाँ पे, ज़रूर ज्वाइन कीजिए। अभी लॉन्च हुआ है, ज़रूर ज्वाइन कीजिए उस बैच को देरी ना करते हुए। और NCERT test series plus target giving batch है जिसमें डेली बेसिस पर टारगेट्स और टेस्ट सीरीज़ दी जाती हैं। एनरोल करने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर 9713282838 पे व्हाट्सएप या Telegram पे टेक्स्ट करके आप कोर्सेज़ की डिटेल्स ले सकते हैं और एनरोल कर सकते हैं। So with this will end up this session. So thank you guys, have a great day ahead. जय हिंद।